Hello friends, welcome back. Meenu's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ अरहर की दाल चावल मिक्स करके बनाएंगे। इसको अलग-अलग बनाया जाता है, लेकिन जो मैं रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ उसको हम मिक्स करके बनाएंगे अरहर की दाल वाले पुलाव। इसको तूर दाल भी बोला जाता है, बहुत ही अच्छी लगती है दाल। अब देखिए, इसके लिए मैंने लिया एक गिलास चावल। आप कोई सी भी बासमती राइस ले सकते हैं इसके लिए। और आधे से थोड़ी सी ज़्यादा हमने लिया है तूर की दाल यानी अरहर की दाल। इनको अच्छे से मिक्स करके हम धो लेंगे, वॉश कर लेंगे। इसको अच्छे से साफ़ कर कर हम दो तीन पानी में धो लेंगे। फिर इसको भिगो कर रख देंगे अच्छे से करीबन आधे घंटे के लिए। अरहर की दाल पुलाव बनाने के लिए हमें चाहिए, इसको भिगे हुए आधा घंटा हो गया है, इसमें हम मिलाएंगे दो गिलास पानी। एक गिलास चावल होंगे तो उसमें हम दुगना पानी चाहिएगा इसको बनाने के लिए। इसमें ऐड करेंगे प्याज, अदरक, हरी मिर्च और टमाटर बारीक कटे हुए। प्याज को हमने लंबाई में काटा है, कटा हुआ हरा धनिया। मसाले चाहिए लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर, जीरा, नमक स्वाद के अनुसार। इसको हम रिफाइंड ऑयल में बनाएंगे। प्रेशर कुकर गर्म कर लेंगे। इसमें हम दो टेबल स्पून के करीब ऑयल डाल लेंगे। गर्म होने पर जीरा डाल देंगे एक चम्मच भर के। जीरे को तड़कने देंगे। इसमें ऐड करेंगे हम हरी मिर्च, अदरक डाल लेंगे कटा हुआ, ग्रेट किया हुआ। जो चीज़ हम दाल बनाने के लिए यूज़ करते हैं इसमें वही चीज़ मिलाएंगे, अदरक, हरी मिर्च। आप चाहें तो इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं। इसमें प्याज, टमाटर और अदरक, हरी मिर्च, वही दाल वाला फ्लेवर आएगा जो हम मिक्स करके बनाएंगे, इसलिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं सब। प्याज को भून लेंगे, पिंक पिंक होने देंगे दो मिनट के लिए। अब इसमें टमाटर ऐड कर लेंगे। अब इसको भी दो तीन मिनट के लिए अच्छे से हम भूनेंगे। अब ये जो दाल चावल थे इसका सारा पानी हमने निकाल दिया है। अब इसको हम कुकर में डालेंगे दाल चावल। और बहुत हल्के हाथ से मिलाएंगे, चावल टूटे ना इससे, हल्के हल्के। सारे दाल चावल हमने मिला लिए हैं। इसको करीबन दो से तीन मिनट के लिए हम इसको भूनेंगे। स्लो गैस पे चावल चिपकते हैं। इसको हमने दो तीन मिनट हो गए हैं भूनते हुए। देखिए बहुत अच्छे से भून गए हैं हमारे दाल चावल। अब इसमें मसाले ऐड करते हैं। चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसमें नमक स्वाद के अनुसार मैंने डेढ़ चम्मच नमक डाला है। इसको हल्का हल्का मिक्स कर लेंगे अब हम। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे दो ग्लास।
इसको अच्छे से मिला के एक दो मिनट उबाल आने के बाद इसको में उबाल आ गया, दो तीन मिनट हो गए हैं। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे और तेज़ गैस पे इस पर हम दो विसिल लेंगे। एक बार दो विसिल आ चुकी हैं। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और जब तक प्रेशर रहता है इसको फिर उसके बाद हम कुकर खोलेंगे। प्रेशर बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, कुकर को खोल लेते हैं। देखिए हमारे दाल चावल बनकर बिल्कुल तैयार हैं। चलाएंगे और थोड़ा सा हम हरा धनिया इसमें डाल देंगे। इस तरीके से दाल चावल बनाएंगे आप तो बहुत ही ज़्यादा Tasty बनेंगे। एक डिफरेंट डिश है, इसको बनाकर देखिए। इसको आप नाश्ते में भी, लंच में भी, डिनर में भी, किसी भी टाइम खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा Tasty लगते हैं। इसको बनाकर देखिए। इसको दही के संग, चटनी के संग आप सर्व कर सकते हैं और इसको खाली भी खाएंगे तो बहुत अच्छा अपने आप में अलग टेस्ट आता है। फ्रेंड्स, इसको बनाकर देखिए और अपने अनुभव को Meenu's kitchen में शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day.